एक स्लेबस है जो लास्ट टाइम तो कुछ लोग अगस्त के महीने में पढ़े थे जो अगस्त के बाद आए है ठीक है उनका ये आखरी टाइम होगा इसके बाद अभी पूरे बेच में नहीं होगा दुबारा देखो क्या है एक तो टेकनोजी होती है दूसरी जन्रल साइन्स बताई थी आरेस के स्लेबस में तो परियोर मेंस दोनों में है और दोनों ही है साइन्स भी है और क्या है टेकनोजी भी है ठीक है कुछ चीजों को गोर से सुनना, फरक कुछ नहीं है सलेबस का, फिर फरक इस चीज़ का है कि अरेश में सब्यक्ट इंपोर्टेंट होती है तो कुछ किसमें इंपोर्टेंट होती है आई चीजों में, बाकी सलेबस सेम है जैसे आप पॉलिटी पढ़ोगे तो ये बड़ा विवाद पुन चीजे हैं, भी भी तुमारे दिमात में चलती हैं, कि RS की quality अलग होती होगी, IS की अलग होती होगी, तो सभीधान तो एक ही होता है, है ना, सेम ऐसे ही science, physics, chemistry, ऐसा थोड़ी है कि low of motion उदर अलग पढ़ा देगा, इदर अलग पढ़ा देगा, है पर ये trend है, कहीं तुम लोग क्या है, हन्मान जी की कसम खाकर ही, score at low, है ना, trend का मतलब 5-7 साल से यही चलता आ रहा है, ठीक है, कि दो क्यूशन तुम से physics से पूछेगा, दो chemistry से और दो कहां से, biology से, clear है, और जिस इस्तर की पूछेगा, वो कौन सा इस्तर है, 10th प्लस, 2 के level की, clear है, कि अधिक्तम बारवी के स्तर की चीजे तुम से पूछ सकता है, यह तो किस segment की बात है, general science की, और फिर technology 5 परकार की होती है, science और technology में क्या फरक होता है, science होती है, technology, technology होती है, यह कुछ और भी फरक होता है, कितने लोग science वाले हो, अच्छे हाथ उपर करो, बे सर्मो, गोर से देखो इन चहरों को, यही चुन्नोतियां है, science में से, knowledge, और technology में से, तो क्या फरक हुआ, knowledge दो भागों में होता बेटा, बहुत बार बताया है, एक information, दूसरा wisdom, तो तो उल्टा बोलता तो समझ में आता, कि science का मतलब तो information होती है, ठीक है, और technology का मतलब क्या होता है, wisdom, जहां तुम सिध्धानतों को पढ़ते हो, उसको तो हम क्या कहते है, science, उन सिध्धानतों को जब विवारिक जीवन में परियोग लेना सुरू कर दो, तो उसको हम क्या कहते है, technology, clear है, तो महत्वे किस चीज का होगा, technology का, clear है, तो कुल मिला कर समझ आ रहा होगा कि जब तुम नोकरी पर जाओगे, एक एक चीज को समझ ना, क्योंकि देखो, यही PMT में पढ़ रहे होते हैं, तो पूरी साल कहां गुजार नहीं थी, इस science के अंदर ही, ठीक है, IIT में पढ़ रहे होते होते हैं, पर यहां उल्टा है, यहां सलेबस में विचारे ने सामने लिखा कि सामान्य विज्ञान है, तो हमें विज्ञान का विश्य सग्ये नहीं चाहिए, हमें वो चाहिए कि जब हम तुम्हें समझाएं कि कलेक्टर बनने के बाद स्वास्ते की समश्याओं से क्या समश्या हो सकती है, तुम्हें यह पता होना चाहिए, कि जब एक आदमी पूरे जीले में अगर उसको खांसी आ रही है, जुखाम लगी है, तो चुनोती है कि सामाने बात है, पर पूरा जिला ही खांसरा हो तो चुनोती हो जाते है, उसको बाइलोजीकल वीपन का टेक कहते हैं, तो जब तुम्हें यहीं नहीं पता कि पूरा जिला खांसरा है, तो सामाने नहीं है, चुनोती है, तो फिर तुम्हें सामाने मानकर नज तो कुछ बेसिक्स तुम्हें पता होने चाहिए और टेक्नोजी की बात करते हो तो ये विवार का पाठ है इसलिए ज्यादा रिलिवेंट तो कौन सा होता है टेक्नोजी इससे हर टेक्नोजी से दो क्यूशन आते हैं RS Pre के अंदर, ठीक है, कुछ विद्वान तुम में से क्या करते हैं कि जब ये बताता हूं तो क्यवल सुनते हैं, मैं ये हर साल हर बेट में बताता हूं, समझा रही है बात को, ये लिखने के होते हैं ताकि तुम्हारे बच्चों के काम आएं कि जब पढ़ें तो कौन सी चीज में कौन से क्यूशन आएंगे, जब टेकलोजी की बात करते हो तो पांच होती है, एक आईटी होती है, इनफोर्मेशन टेकलोजी, एक बायो होती है, तीसरी नेनो होती है, चोथी डिफेंस सुना होगा, और पांच भी कौन सी होती है, इस पेस, तो पांच तकनीकी होती है, सूचना प्रोधोगी होती है जे प्रोधोगी होती है ठीक नेनो प्रोधोगी की होती है रक्सा प्रोधोगी की और अंत्रिक्स प्रोधोगी की हर से दुद्दू क्यूशन आएंगे समझारी है बात को पर सारे के सारे करंट के आएंगे किस के आएंगे करंट के अथार्थ जि पहले दिन तुम पढ़ोगे, जैसे सपोज करो आज हम पढ़ना सुरू करेंगे, तो 6 या 7 दिन लगेंगे इसको पढ़ने में, तो तो शुरुवात के 5 दिन पढ़ोगे वो कभी एक्जाम में नहीं आएगा समझारी है 100% एक्जाम में नहीं आएगा किस एक्जाम की बात कर रहा हूँ प्री की ठीक कभी नहीं आएगा तो फिर सवाल यह आएगा दिमाग में कि पढ़ क्यों रहे हो तो चठ्थो और साथवे दिन पढ़ना है वो समझ नहीं आएगा अगर तुमने पांस दिन नहीं पढ़ा हो तो क्लियर है इसलिए हम लोग इन चीजों को पढ़ते हैं तो हमेशा करेंट से जूड़ी चीज़ आएंगी जो दो क्यूशन होंगे तो हर साल एक्जाम जब दो तो एक आइडिया रखना कि साल एक ओवरोल करेंट याद रखना जब तक सामिल नहीं होता तब तक वो अभी क्यूशन का पार्ट नहीं है क्लियर है तो यह हमेशा किस पर डिपेंड करता है करेंट पर क्लियर है अब जड़ा देखो सेम कहानी मेंस के अंदर है आरेस में फिजिक से भी क्यूशन पूसता है के मेस्ट्री से भी पूसता है बाइलोजी से भी पूसता है और पूरी टेकनोजी से भी पूसता है तो कुल मिलाकर आरेस में पूरी जर्नल साइंस और पूरी टेकनोजी है प्री और मेंस में भी प्र अब दिमाग में छोटी सी चीज सब के चल रही होगी, साइन्स वाला तो खुस हो रहा होगा कि 16 तो पूरे बाये हाथ का खेल है, तो सबसे रहा गलत तुम्हारे ही होगे अभी से लिख लो, क्योंकि जो बाये हाथ का खेल है वो केवल छैक्यूशन है, समझ रहे हो, physics, chemistry, biology वा पड़े थे, easy way में, ऐसा ही यहाँ पर है, पर यह जो technology का segment है, इसमें कोई तुम में से आस्त कैसा नहीं है, जिसने कुछ भी पड़ा होगा, basics पड़े होगे, पर ना तो तुमने IT पड़ी, ना बायो पड़ी, ना नेनो पड़ी, जैसे तुम एक पड़ी पड़ी चुके हो मुस्की से 10 घंटे का syllabus है, नेनो पड़ाएगा तो 4 घंटे का syllabus है, यानि 4 घंटे में तुम्हारी क्या cover हो जाएगी, नेनो टेकनोजी, दो क्यूशन cover हो जाएंगे, तो यह सबसे छोटा segment है, समझा रहा है, यह defense space भी मेरी बात छोड़ो, बाकी से जब पड़ते हम सामाने, तब हम लोग क्या करते हैं, कि इतना ही 10-12 घंटे का, मैं basics ज़्यादा खिंशता हूँ, इसलिए वो थोड़ा time ज़्यादा लग जाता है, बाकी सब का खेल यही है, तीक है, कि 12-13 घंटे का खेल है, तो आफ सो चो 12-13 घंटे एक subject पढ़ने से दो number cover हो जाते हैं, तो important खेल ह और सबसे जो important इसमें segment है, देखो क्या है, कि जब IS की बात करोगे, तो IS में general science जो है, मेरी बात को गोर से सुनना बहुत important है, general science जो है, वो केवल कहां पर है, prelims में है, वो कभी means में नहीं आती है, ठीक है, और prelims में भी physics नहीं आती है, chemistry नहीं आती है, जो आती है, वो क्या ह biology, तो यह तो और important हो गया, कि आपको अगर IS की त्यारी करनी है, अकेले IS की, तो focus केवल किस पर करना है, biology पर सवाल है, कि जब आप physics, chemistry, biology, 3 RS के साब से पढ़ लोगे, तो automatic cover हो जाएगी, किस के साब से, अगली चीज़ देखो, यह जो technology है, यह हमेशा IS में कहां आती है, domains में, हाँ, इसका कुछ current perspective होता है, वो कभी कभी कहां पूछ लेता है, prelims में, पर वो current के साब से पूछता है, technology के साब से नहीं पूछता है, तीक है, जैसे कोई नई हमने missile बनाई हो, तीक है, या हमने कोई नया antrix यान छोड़ा हो, तो वो current के लिए important हो गया, तो वो जुरूर पूछ लेगा कहां पर, प्री में, बाकि technology का कोई question नहीं आता, कहां पर, प्री में, कहां आता है, mains में, पर उससे भी important चीज़ देखो, क्या है, कि यह जो technology mains में आती है, यह 100 number की होती है, कितने number की होती है, इससे छोटा सलेबस आपको कहीं नहीं मिलेगा पूरे UPC में, बासमजारी है, यह जो 100 number का सलेबस मैंने तुमें बताया, इससे छोटा सलेबस तुमें कहीं नहीं मिलेगा पूरी UPC में, क्योंकि 20 number की एक technology आती है, तो 5 के इसाब से कितना हो गया, 100, अब छोटा क्यों कह है रहा हूं, देखो, कि 100 number मेंस के कवर होना अपने आप में चुनोती होती है, तुमने पॉलीटी पड़ी, 100 number 3-4 जगह पड़े उत्तब जाकर कवर हुए हैं, लगबग 2 महीने पड़े उत्तब जाकर 100 number कवर हुए हैं, और यहां की बात करोगे, तो मुश्किल से कितने दि 20 दिन का खेल है, 20 दिन का, अपने आप समझ में आ जाएगा, कि तुमने defense technology पड़ ली है, तीक है, आज हम space पड़ेंगे, एक तारिक से 7 तारिक के बीच में तुम लोग technology के बचे segment पड़ोगे, तो 7 तारिक तक तुम्हारी पूरी technology क्या हो जाएगी, तो आप खुदी देख लोग की 10-12 दिनों के अंदर अंदर तुमने total 20 से उपर तो गया नहीं होगा, तो 20 दिनों के अंदर तुमने पूरी technology कवर कर ली, छोटा सलेवस है, उससे भी छोटा इसलिए important है कि सारे question कोन से होते है, textual, यानि दो चीजे की पहले भी बताया है, question दो तरीके के होते है, ए अश्कों तो हम क्या कहते हैं, तो दुनिया का सबसे चुन्नोंती पूर्ण सवाल तुम्हारे लिए वो ही होता है, हालां कि दुनिया के लिए आसान होता है, यह सब चीजे कि जब आप से पूछ ले कि अपने ही साब से बताओ, कि भारत में लोकता आंत्री विवस्ता क्या ह तुम्हारे लिए विचार है नहीं अपने पास में, आदमी के पास विचार तब नहीं होता, तुम्हारे पास में तुम्हें कौन सा सही लगता है? कि जो पढ़ाओ वैसा का वैसा आ जाए, तो वो हमारा सो भागय है, और उसी पर तुम अच्छे टीचर हो, व़ना बूरे समझार यह बात को तो अच्छे टीचर वाला पता चलता है यह हमारी मजबूरी है कि केवल यहीं पता चलता है यहां एज़िटी जो तुम नोट्स में लिखोगे और यह कुछ करंट का आता है तो जिसको तयार करोगे वह एज़िटी जाएगा यानि क्यूशन के पेटरन को द िए क्या है तो उसका कोई महत्व नहीं है वहाँ एज़िटीज बताना होगाvenidos C34 क्या है उसको सेरी टेकनिकल स्पेश्शी केसं क्या है उसका चीव्मेंट क्या है तो वह डारेक्ट आपको ऐज़िटीज क्या करना होगा इसलिए और छोटा हो जाता है सलेबस ताइम पीरिड के साफ से छोटा है और पड़ने के साफ से क्या है टेक्स्ट्वल है इसलिए अगर तुम्हें अपनी रेंक सुधार्णी हो यह एक्जाम को पास भी करना हो तुम्हारी भासा में बात करूं तो उसमें सबसे बड़ी जो रामबान होती है वो क्या होती है टेक्नोजी क्योंकि यह सोर नंबर ऐसे हैं जो चाहकर भी कोई काट नहीं सकता यह दिया आपने आंस्वर सही लिखा है तो क्लिर है और अगर नहीं लिखा है तब एक अलग बात है बाकी जहां राय पूछ रहा है वहां तो आपकी राय किस से मिलनी चाहिए सामने वाले से तब जाकर नंबर मिलेगा पर यहां तो हंडेड परसेंट है कि जो सा पूछा है उसका स्पेसिकेसन तुमने पूरा लिख दिय यह स्पेस किसकी संपत्ति होती है किसी की नहीं होती लावारी सोता है कोई भी जाएगा फ्लोट काट लेगा ऐसा कि एसा ही है क्या कोई भी जाए अपना फ्लोट काट ले रजिस्ट्री बना ले वहीं पर ऐसा है कि तुम्हारी भासा में जो उपर जाता वापस नहीं आता है इसलिए अन्वती है उदर प्लोट काटने कि तुम काटो क्योंकि कुछ भीड़कम होगी इस राष्ठर में वही बहुत अच्छी है तो प्लान बनाओ सारे चांद पर पहुंचने का और वहीं रहना सुरू कर दो पर रोज अख्वार में पढ़ रहे हो कि इंसान ने क्या है नहीं चुनूतियां देदी इस विज्ञान को जहां नहीं रहना संभव है वहां रहना सुरू कर रहा है सुना होग प्रिकी कह रहे हैं कि 2022 तक हम रहना शुरू कर देंगे उड़्य फिर अमेरीैं के तुम हमारे दुस्मन हो तुम बातीश तक होगे तो तो दुनिया में एक बड़ी परतीस परदाहिस छेतर को लेकर है। ये एक ऐसी चीज है जो तुम्हारे को अभी भी काम आएगी, नोकरी के दोरान भी काम आएगी और ट्रेनिंग के दोरान भी पढ़ना पड़ेगा। एक ऐसा सेग्मेंट होता है, जिसका राष्टर के लिए बहुत बड़ा महतुए है। जब आप टेकनोजी की बात करते हो, तो अंत्रिक्स टेकनोजी की वज़े से ही, जैसे आज मैं यहां बेटकर दुनिया में पढ़ा रहा हूँ, ये किसकी वज़े से है। तुम फोन पर बात करते हो, किसकी वज़े से है। इस पेस टेकनोजी की वज़े से है। तुमने देखा कि बाला कोट में हमने कोई सर्जीकल स्ट्राइक किया किसकी वज़े से है। तुम्हें कैसे पता चला बाला कोट कहां पर है। तुम्हें कैसे पता चला कि वहां आतंकी हैं, यह मान व्याधार पर कभी संभव नहीं है, याद रखना, तुम कहीं सोचो कि उदर से फोन किया होगा, किसी ने कि तुम इतना अंदर आ जाना, सोवन किलोमेटर गिनकर, मैं एक दम पैदल जाकर गिनकर आया था, और वहां आकर तुम आकरमन कर देना, हैसा नहीं है, सब खेल किसका होता है, इस पैस टेकनोजी का, तो फिर केजरिवाल जैसे आदमीं सब्वूत मांगें, कि तुम ने किया कि नहीं किया, तो ये भी कौन देगा, सुना होगा ना, हम लोगों ने वहां के एर स्ट्राइक के फोटो जारी क किये हैं, तीक है, और कोन हमारे उपर आकरमन करेगा, कब करने वाला है, क्या प्लानिंग चल रही है, ये सब किस से पता चलता है, इस पेस टेकलोजी से, तो ये एक तरीके का केमरा होता है, तुमारी भासा में कहूं, तो इंसान की तीसरी आख होती है, जो कहां लगाई जा सकते हैं, दूसरों के घर में देख सकते हैं, हालां कि आदत बूरी होती है, ऐसा नहीं देखना चाहिए, पर राष्टर के लिए ऐसा करना पड़ता है, पडोसी कमबन कमरे में तुम्हारे खिलाब क्या कर रहा है, ये जब तब तब तुम्हें पता नहीं चलेगा, तब तक भारी मातरा में बनाएंगे, और ऐसा बनाएंगे कि पूरा भारत एक साथ क्या कर देंगे, खतम, तुम्हार तो तनाव शुरू, क्योंकि नाम किसका है, अभी केन्या ने का होता तो, तुम कहते हैं, सुबह सुबह मजाक मत किया करो, अभी खाना बनाओ, पर पाकिस्तान न कोनों तोर पर क्या हो, सुरक्सीत हो, अब आदमी दिन रात ये सोचकर डर रहा है कि मैं मर जाओंगा, तो और तनाव पेदा होगा, तो इससे अच्छा है कि हम खुले घुमे, हम सवतंतर होकर घुमे, इसके लिए जरूरी है कि हम ऐसी टेक्नोजी का परियोग करना पड़त बं नहीं बन रहा, तो फिर उदर उन्होंने कहा पूरा भारत उड़ाएंगे, हमने कहा दिवाली पर आना काम आएगा, क्योंकि हमें कैसे पता चला, इस पेस टेक्नोजी से, तो इसका मतलब रणनितिक महतुव भी रखता है, क्लिर है, दीरे दीरे जनसंग क्या बढ़ रह होता है, अब जैसे दनसंग क्या बढ़ रही है, तो सीकर फेल रहा है, देख रहे हो, हर दिशा में फेल रहा है, तो जाहिर सी बात है, करसी जमीन का हम लोग अधिगरन कम कर रहे हैं कि ज्यादा, तो फिर संसादन कम नश्ट हो रहे हैं कि ज्यादा, तो फिर जहां बंजर जमीन पड़ी है वहां तो हो सकता हम गये ही नहीं हो और हमने करसी जमीन खराब करकर क्या कर दिया सहरी करन बढ़ावा दिया तो यह अंड प्लांड डवलप्मेंट है तरीके का यह हमारे लिए भवीसे में चुनोती देगा क्योंकि भारत तो बढ़ने से रहा भारत तो इतना कि तरफ बढ़ाना है कि उत्तर परदेश की तरफ बढ़ाना है कि उधर हमें जम्मू कस्मीर की तरफ बढ़ाना क्योंकि जहां गेर करसी भूमी हो वहां बढ़ाने में हमें फाइदा होगा आब आदियां बढ़ेंगी तो सारी चीज़ें यही है समुंदर में किस जगह कहा संसादन मिलता है यह हमें तब पता चलेगा जब हमारे पास नहीं बहसे प्रेंटार किसकी होगी कि जिसका केमरा भेतर देख सके ज्यादा नस्दीक से चीजों को देख सके तो हमारे पीछ एक चुनोती है हम बेग्ग्राउंड पर बात कर रहे हैं इसलिए डिटेल में पढ़ रहे हैं कि 2008 से पहले हम लोग क्या करते थे कि हमारा जो चोकिदार हमने उपर बिठाया है वो केवल दिन में ही चोकिदारी कर सकता था तो ऐसा चोकिदार किस काम का जो दिन में ही काम के दिन के उजाले में तो कोई नहीं आएगा सारे काले काम कब होंगे तो रात को चोकिदार सो जाता है, कि मैं देख नहीं सकता हूँ, यह हमारी तकनीकी कमजोरी थी, कि before 2008 we are not visible to see night, 2008 से पहले किसी भी परस्तिती में भारत के पास ऐसी कोई तकनीकी नहीं थी, कि हम रात में होने वाले किसी आकर्मन को देख सके, किसी गतविदी को देख सके, हम ल आगिल युद के बाद जब पूरी प्रस्तितियों की बात करोगे, 2008 में मुंबई अटेक हुआ था, तो वो बड़ा आपने आप में एक विवादपून कहानी थी, तुम यह कहो कि हम पाकिस्तान से सुरक्सित हैं, तुम यह कहो कि दुनिया की सबसे बड़ी नो सेना है, वो जहाज पाकिस्तान का होता है, पाकिस्तान के अंतराष्ट्री सीमाओं को पार करता है, वो अंतराष्ट्री सीमा में आता है, भारत के जहाज को लूटता है, भारत के जहाज में दस लोग बेटते हैं, वो भारत की सीमा में आते हैं, और वहां से आराम से वो लोग क्या क तो उनुने कहा कि उस जाज पर भारत का जंदा लगा था, इसलिने हमें लगा किसके जाज है? बड़ी चुनोती है. क्या लगता है कि उदर वाले आएंगे तो बता कर आएंगे कि यह पाकिस्तान का जंदा लगा रखा है, हम आतंग वादी है, या पहचान पत्र पहन कर आएगे कि हम दुनिया के कुख्यात आतंगवादी हैं जैसे ही तुम्हारी सीमाओ में आते हैं गोली मार देना, ऐसा या फोन करकर तुम्हारे कमाण्डर को कहेंगे रात आठ बजे आ रहे हैं देख लेना, नहीं संभव है, सवाल ये है कि कैसे intelligence फेल हुआ सवाल ये है कि कैसे मानवे भूल हुई पर एक छोटा सा सम्मीकरण है कि इनसान से तो भूल हो सकती है इसलिए भूल हो सकती है कि सबसे बड़ी चुनोती तो ये है कि तुम्हारी घरेलू सीमा से तुम्हारा जहांच कोई कूबेर नामक अंतराष्ट्री सीमा में चला गया, तुम्हें ये भी नहीं पता चला, वो वापस नहीं लोटा, तो ये भी नहीं पता चला, क्योंकि उसमें जाहिर सी बात है, भारत के नागरिक सवार थे, अंतराष्ट्री सीमा में गये हैं तो आप लेकिन कहा जाता है कि तकनीकी एक ऐसी चीज होती है जो किसी को नहीं छोड़ती है। तो जब इसकी बात आजाए हमारे पास में, अब आप खुद सोचो कि नीचे चोकिदार खड़ा करूँ इस से अच्छा है पूरी बिल्डिंग में केमरा लगा दू। कौन सा इंपोर्टेंट है, यही वाला, कि वो सब जगह को कवर करेगा, हर छेतर को कवर करेगा, पर चुनोती तब होती है कि जब वो केमरे दिन में भी काम करने चाहिए, रात में भी, वो हर मोसम में काम करने चाहिए, तब जाकर मेरे लिए सफल होंगे वरना नहीं होंगे। ऐसे में जब इस तकनीकी की बात करोगे तो सबसे बड़ा फेलियर था कि हम लोग रात में नहीं देख पाते थे तो हमें पता चला बाद में हमने जब सोध किया इन तीजों पर कि दस लोग आ रहे थे अंदर लेगिन एक के उपर एक दिख रहे थे यह हूँ कि दिन के केमरे से रात में काम करवाओगे तो नहीं काम करेगा तो हमें पता नहीं चला कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है 2008 के बाद हमने इस पूरे छेतर में बहुत बड़ा काम किया और काम करने के बाद हमने कोई reset to नामक विवस्ता इस्तापित की ठीक है reset to जब इस्तापित की गई ये एक satellite है ठीक है जो इजराइल के मादेम से हमारे हां डबलप हुई हम detail में पड़ेंगे उसके बाद हम लोगों कि यहां पहली बार active satellite module शुरु हुआ जो दिन में भी देख सकता और रात में हुई clear है उस पूरी परंपरा में देखोगे तो देखो 2008 तक में क्या कह रहा हूं कि हमारे पास ऐसा कोई उपगर है परनाली नहीं है जो दिन या रात दोनों में देख सके पर 2014 में तुम सुनते हो कि विश्वरी कोड बनाया एक साथ 104 उपगर है ले जाने का किस राष्ट्र ने भारत में क्लियर है यह तो अजीव कहानी है आर्ट तक तो तुम दुनिया के सबसे तकनिकी तोर पर कमजो राष्ट्र पिछडे राष्ट्र और 2014 में तुम दुनिया के 20 साली राष्ट्र क्योंकि विश्वरी को 127 का आखरी है चुन्नोती तो यह है याद रखना कि एक साथ ले जाने का रिकोड 27 का ही है जो रूस लेकर गया है लेकिन हम कितने लेकर गए हैं यह अपने आप में चुन्नोती है समझारी है बात को दुनिया चांद प्रठारावार घूमकर आ गई है लोग आद्मी उतार चुके हैं जब हमने सोचना शुरू किया था कि हम भी अंत्रिक्ष में जाएंगे तब लोग जाकर वापस आ गये थे अपोलो प्रोग्राम बंद कर दिया था मेरी क्यों ने लेकिन जब उसकी बात करते हो तो वास्त कुछ नहीं ढू लेकिन फ्यूचर जो हमारा है वो सबसे इंपोर्टेंट खेल है तेन चार चीज है तुमने अभी पड़ी कि टेकनोजी सेक्योरेटी प्रसपेक्टि इंपोर्टेंट है डवलमेंट प्रस्पेक्टिव इंपोर्टेंट है और जब इसकी बात करते हो तो आज में य Labor महर lunम你們 झाल झाल